डियर रीडर्स, इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम यूज़ need को सीखेंगे। इसका यूज़ हम तब करते हैं जब वाक्य में आवश्यकता या ज़रूरत शब्द आते हैं। इसका यूज़ प्रेजेंट और पास्ट में अलग अलग तरह से किया जाता है, जिसके रूल्स और एग्जाम्पल्स हम आगे समझेंगे। सबसे पहले प्रेजेंट के टेंस हम समझ लेते हैं। इसका अफर्मेटिव का रूल्स रहेगा subject plus need plus main verb plus object plus other words. इसका हिंदी रूल रहेगा कर्ता प्लस need प्लस मुख्य क्रिया प्लस कर्म प्लस अन्य शब्द। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका यूट्यूब टीचर सफ़ी हुसैन। आपका आपके चैनल FLY yourself में हम welcome करते हैं, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तो बढ़ेगा इंडिया। अगर आप हिंदी मीडियम से अंग्रेजी सीखना चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पर आए हैं। तो आइए शुरू करें। एग्जाम्पल से सेंटेंस समझ लेते हैं। नीदा को 2 दिन तक वहां जाने की ज़रूरत है। ज़रूरत शब्द आ रहा है इसलिए इसमें need का इस्तेमाल होगा। सबसे पहले हम रूल्स में सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट यहाँ पे नीदा है, इसके बाद में need है, need लिखेंगे, फिर मेन वर्ब गो, फिर ऑब्जेक्ट वहाँ देयर, फिर other words for 2 days. Sentence complete होगा Nida need go there for 2 days. इसी तरीके से दूसरा सेंटेंस है, उसे बादाम खाने की आवश्यकता है। सबसे पहले सब्जेक्ट ही, फिर need लिखेंगे, फिर मेन वर्ब खाने की ईट, और इसके बाद ऑब्जेक्ट बादाम की। तो सेंटेंस बनेगा हमारा ही need ईट ऑलमंड्स। इसी तरीके से गाइज इसके नेगेटिव सेंटेंस पर भी गौर करते हैं। इसका रूल्स रहेगा subject plus needn't plus main verb plus object plus other words. Hindi का रूल्स रहेगा कर्ता प्लस नीडेंट प्लस मुख्य क्रिया प्लस कर्म प्लस अन्य शब्द। एग्जाम्पल भी इसके समझ लेते हैं। उसे अब दवा खाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर ज़रूरत शब्द आ रहा है तो need का इस्तेमाल है, नहीं शब्द आ रहा है तो नेगेटिव से सेंटेंस हमारा बनेगा। अकॉर्डिंग टू रूल्स बनाइए। सबसे पहले सब्जेक्ट सी, इसके बाद में नीडेंट, फिर मेन वर्ब और ऑब्जेक्ट। सेंटेंस बनेगा she needn't take the medicines now. दूसरा सेंटेंस है हमें हॉस्टल में रहने की आवश्यकता नहीं है। सबसे पहले हम सब्जेक्ट लिखेंगे वी, इसके बाद में नीडेंट, इसके बाद मेन वर्ब रहना की लिव या स्टे भी लिख सकते हैं, इसके बाद में object in hostel. Sentence complete होगा we needn't stay at hostel.
इसके इंट्रोगेटिव सेंटेंस भी समझ लेते हैं गाइज। रूल्स रहेगा इसमें do oblique does plus subject plus need plus main verb plus object plus other words. इसका हिंदी रूल्स रहेगा डू या डज प्लस कर्ता प्लस need प्लस मुख्य क्रिया प्लस कर्म प्लस अन्य शब्द। एग्जाम्पल समझ लेते हैं। क्या उसे आराम करने की ज़रूरत है? तो सबसे पहले हम रूल्स के अकॉर्डिंग हम डू या डज लगाएंगे। अगर एक वचन हमारा सब्जेक्ट होगा तो डज लगेगा, अदरवाइज बहुवचन होगा तो हम डू लगाएंगे। तो यहाँ पर उसे यानी एक वचन है तो लगाएंगे डज। सेंटेंस बनेगा हमारा does he need take rest. दूसरा सेंटेंस देखिए, क्या हमें अब काम को पूरा करने की आवश्यकता है? तो यहाँ पर हम सेंटेंस अकॉर्डिंग टू रूल्स के अनुसार बनाएंगे। डू सबसे पहले लगेगा क्योंकि वी हमारा बहुवचन सब्जेक्ट है, इसके बाद need और फिर मेन वर्ब कंप्लीट और ऑब्जेक्ट the work, इसके बाद अदर वर्ड्स now. Sentence बनेगा do we need complete the work now. अब हम गाइज इसके पास्ट टेंस भी देख लेते हैं।
Hey, before going further, I request you all to subscribe this channel for more such videos. So keep in touch and watch.
सबसे पहले पास्ट में अफर्मेटिव का रूल्स रहेगा सब्जेक्ट प्लस नीडेड, need का सेकंड फॉर्म यहाँ पे आ जाएगा नीडेड, इसके बाद main verb object other words. Hindi का रूल्स रहेगा कर्ता प्लस नीडेड प्लस मुख्य क्रिया प्लस कर्म प्लस अन्य शब्द। एग्जाम्पल अब देख लेते हैं इसके हम। तुम्हें किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाने की ज़रूरत थी। सेंटेंस में ज़रूरत शब्द आ रहा है लेकिन ये पास्ट में है तो हम इस रूल से बनाएंगे। सबसे पहले सब्जेक्ट लिखें यू, इसके बाद नीडेड, फिर मेन वर्ब लिखें दिखाने की कंसल्ट होगी, इसके बाद ऑब्जेक्ट डॉक्टर। सेंटेंस बनेगा you needed consult to a good doctor. दूसरा सेंटेंस देखिए, उसे अपने पिता से मिलने की आवश्यकता थी। ये भी सेंटेंस हम अकॉर्डिंग टू रूल्स से बनाएंगे। सबसे पहले सब्जेक्ट लिखें शी, इसके बाद नीडेड, इसके बाद मिलना की मेन वर्ब है तो सी लिखेंगे, इसके बाद object her father, she needed see her father. इसके बाद इसके नेगेटिव सेंटेंस भी हम देख लेते हैं। इससे पहले उसके रूल्स समझ लेते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे, इसके बाद did not आ जाएगा इसमें और need का फर्स्ट फॉर्म ही रहेगा। Subject plus did not plus need plus main verb plus object plus other words. इसका हिंदी रूल्स रहेगा कर्ता plus did not plus need plus मुख्य क्रिया प्लस कर्म प्लस अन्य शब्द। एग्जाम्पल रहेंगे, तुम्हें उसको गाली देने की ज़रूरत नहीं थी। तो अकॉर्डिंग टू रूल्स सबसे पहले सब्जेक्ट you, इसके बाद did not, इसके बाद में need, इसके बाद मेन वर्ब, मेन वर्ब है गाली देना अब्यूज, इसके बाद में ऑब्जेक्ट हिम है गाइस। सेंटेंस बनेगा हमारा you did not need abuse him. अगला सेंटेंस देखिए, मुझे वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं थी। सबसे पहले सब्जेक्ट I, फिर did not, फिर need और इसके बाद में मेन वर्ब गो, इसके बाद ऑब्जेक्ट there. Sentence बनेगा I did not need go there. इसका इंट्रोगेटिव भी सेंटेंस समझ लेते हैं, उसके पहले इसका रूल समझिए। सबसे पहले अब हम डिड का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। रूल्स है did plus subject plus need plus main verb plus object plus other words. Hindi का रूल्स रहेगा did plus कर्ता प्लस need प्लस मुख्य क्रिया प्लस कर्म प्लस अन्य शब्द। अब हम इसके सेंटेंस भी समझ लेते हैं। क्या रोहन को आम लाने की ज़रूरत थी? तो ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। तो सबसे पहले डिड लिखें, फिर सब्जेक्ट रोहन, इसके बाद में need, फिर मेन वर्ब लाने की ब्रिंग, इसके बाद में ऑब्जेक्ट the mango. Sentence हमारा कंप्लीट होगा did Rohan need bring the mangoes. दूसरा सेंटेंस है, क्या उन्हें समय पर घर आने की आवश्यकता थी? सबसे पहले हम लिखेंगे डिड, इसके बाद में सब्जेक्ट they, इसके बाद need और फिर मेन वर्ब आना कम, इसके बाद कम के साथ में टू लगता है, टू लगा दीजिए, ऑब्जेक्ट लिखें घर हाउस, फिर other word on time. Did they need come to house on time. इसमें क्वेश्चन वर्ड वाले वाक्य भी देख लीजिए। यदि ऐसा वाक्य हो जिसमें प्रश्न सूचक शब्द वाक्य के बीच में हो तो सबसे पहले उसकी अंग्रेजी लिखेंगे, इसके बाद रूल के अनुसार आगे का वाक्य लिखा जाएगा। जैसे तुम्हें एक घड़ी खरीदने की ज़रूरत क्यों थी, यहाँ पर हमारा क्वेश्चन वर्ड क्यों बीच में आया, तो सबसे पहले उसकी अंग्रेजी हम लिखेंगे क्योंकि अंग्रेजी होती है वो आई। इसके बाद में बाकी का हम अकॉर्डिंग टू रूल्स जैसे बना रहे थे वैसे ही बनाएंगे। सबसे पहले डिड, इसके बाद सब्जेक्ट you, फिर need और मेन वर्ब खरीदना की बाई, फिर ऑब्जेक्ट ए वॉच। सेंटेंस है why did you need buy a watch. तो उम्मीद करता हूँ गाइज need का कॉन्सेप्ट आपको अच्छी तरीके से समझ आ गया होगा।